Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक की, वो भी बिल्कुल फ्री। CBSE बोर्ड के कोर्सेज तो आपको अवेलेबल हैं ही, बट अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज जैसे कि UP board, Bihar board, MP board, proper structured way में, सिस्टमैटिक वे में ये कोर्सेज आपको अवेलेबल है। भाई कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपको होने नहीं वाली है। ई बुक्स और E-Notes की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है और डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, तो प्रैक्टिस भाई बहुत धमाकेदार तरीके से करते रहिएगा। सो, पीछे देख रहे हैं आप most important questions, most important questions मतलब भाई जब लास्ट मोमेंट में आप एग्जाम देने जाते हैं तब आपके काम आते हैं क्या भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कौन लेकर आया? कोमल मैम आपके लिए लेकर आई हैं। और किसके? Chapter 2 के। भाई पता भी तो होना चाहिए Chapter 2 की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में सबसे पहले देखेंगे। Define the term land use. भाई जो भूमि का यूज है, जो Land का यूज है, उससे आप क्या समझते हैं, क्या यूज समझते हैं भाई? फटाफट से कमेंट में लिखना चालू कर दो, बताओ मुझे आप क्या यूज समझते हो, गलत सही जो आपको समझ में आ रहा है फटाफट मुझे बताएंगे ताकि मुझे पता चले कि मैंने समझाया था, आपको समझ में आया या नहीं। बाकी मैं तो हुई आपको समझाने के लिए, तो भाई टेंशन वाली तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। चलिए I hope किसी ने कुछ ना कुछ थोड़ा गलत सही लिख ही दिया होगा। चलिए देखते हैं। Land is used for different purposes such as agriculture, forestry, mining, building houses, which is termed as land use. भाई Land use मतलब जो अलग-अलग पर्पस से हम Land use करें। ऐसा नहीं कि सिर्फ खेती-बाड़ी के लिए हम Land use कर रहे हैं या रहने के लिए जो है घर, घर बना रहे हैं तो Land का उपयोग हो रहा है तो बस वही यूज है। वेराइटी ऑफ यूजेस मतलब बहुत तरीकों से हम Land का यूज कर सकते हैं, अलग-अलग पर्पस होते हैं भाई, ठीक है। जैसे क्या क्या है, एग्रीकल्चर हो गया, खेती बाड़ी के लिए आप भाई जमीन पे ही खेती करेंगे, ठीक है। फॉरेस्ट्री हो गया, भाई जो पेड़ लगेंगे वो जमीन पे ही लग रहे हैं, Land पे ही लग रहे हैं, ठीक है। माइनिंग हो गई, जो खुदाई वगैरह होती है। बिल्डिंग हाउसेस, भाई घर वगैरह बनाना, तो ये क्या है, ये सब क्या है, Land use है। ये क्या है सब, ये Land use है। चलिए आगे चलते हैं। Which factors are responsible for soil formation? भाई जब Soil फॉर्म होती है, जब मिट्टी बनती है, तो कौन से कौन से जो फैक्टर्स हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इंपैक्ट डालते हैं Soil के फॉर्मेशन में। चलिए देखते हैं। The factors responsible for soil formation are climate, relief, flora, fauna and microorganism. भाई क्या क्या इंपैक्ट करते हैं? क्लाइमेट हो गया, ठीक है, जो आपका जलवायु हो गई वहां की, रिलीफ मतलब कितनी ऊंचाई पे है, नीचे स्थल पे है, ठीक है, एरिया का, फ्लोरा फौना यानी एनिमल्स हो गए या प्लांट्स हो गए, ठीक है, साथ में माइक्रो ऑर्गेनिज्म, छोटे छोटे जो ऑर्गेनिजम्स है वो, ठीक है। चलिए, तो ये जो फैक्टर्स हैं, ये जो फैक्टर्स है किसको रिस्पॉन्सिबल करते हैं? Soil को, मिट्टी को फॉर्म करने में, मिट्टी को बनाने में, ठीक है। चलिए, Which two factors mainly determine the use of land? कौन से दो जो फैक्टर है जो मेनली डिटरमाइन करते हैं किसका यूज, जमीन का यूज, Land का यूज। भाई जो ऐसे कौन से दो फैक्टर हैं जो बताते हैं भाई Land का यूज हो रहा है, तो चलिए देखते हैं। The two main factors which determine the use of land are physical factors और ह्यूमन फैक्टर। भाई एक फिजिकल फैक्टर हो गया, जो फिजिकल चीजें होती है वो इंपैक्ट डालता है भाई कि कैसे जो है जमीन का यूज होना है, ठीक है। जैसे हम बारिश वगैरह, क्लाइमेटिक सीजन्स, ये सारी चीजें हो गई, ये नेचुरल है, तो ये इंपैक्ट डाल रही है Land के यूज का। आपने देखा नहीं, जैसे आप अगर आपके जैसे पेरेंट्स कहीं भी प्लॉट खरीद रहे हैं या घर खरीद रहे हैं तो आपने चीज़ नोटिस की होगी, क्या बोलते हैं कि अरे यार वहाँ पे नहीं लेंगे, वहाँ पानी की कमी होती है, या उस, उस शहर में नहीं जाएंगे, उस राज्य में नहीं जाएंगे, उस स्टेट में नहीं जाएंगे, क्यों? क्योंकि वहाँ बाढ़ आ जाती है, है ना, या बहुत बारिश होती रहती है, या बहुत वो बहुत गर्म इलाका है, या वहाँ बहुत बर्फबारी होती है। तो ये सब क्या है, ये जो फैक्टर्स इंपैक्ट करें Land के यूज़ को कि भाई हम ज़मीन खरीद रहे हैं या यूज़ करेंगे घर में रहने के लिए तो वो यूजफुल है। तो क्या है फैक्टर्स जो इम्पैक्ट करें, फिजिकल फैक्टर्स हो गए। उसके बाद आ गए भाई ह्यूमन फैक्टर, जो हमारे फैक्टर जो इंसान के द्वारा रहते हैं, जो हमारे कारण इंपैक्ट होते हैं, ठीक है, कि हमने कैसे Land को बर्बाद किया है, हम किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं। ये कुछ ह्यूमन फैक्टर्स होते हैं कि हम किस किस तरीके की टेक्नोलॉजी जो है Land को यूज़ करने के लिए हम बना रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गए, फिजिकल फैक्टर्स और ह्यूमन फैक्टर्स। दो फैक्टर्स जो हैं पूछे हमसे मेनली, तो क्या इंपैक्ट कर रहे हैं भाई Land का, हम किसकी बात कर रहे हैं, यूज ऑफ Land की, भाई भूमि के उपयोग की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। List the physical factors which determine the use of land. भाई फिजिकल फैक्टर्स बताने हमें, फिजिकल फैक्टर्स बताने जो क्या बताते हैं, यूज ऑफ Land, Land का यूज कैसे हो रहा है, है ना, फिजिकल फैक्टर्स बताने। चलिए देखते हैं। टोपोग्राफी हो गया, क्लाइमेट हो गया, Soil टाइप्स हो गया, are the physical factors which determine the use of land. मैंने बताया था ना अभी आपको लास्ट क्वेश्चन में क्या क्या चीजें इंपैक्ट करती हैं, जैसे कि क्लाइमेट हो गया, भाई कैसी जलवायु है, वहाँ ठंडा इलाका है या गर्म इलाका है। टोपोग्राफी मतलब वो जो जमीन है, स्थल जो जिसको जमीन बोलते हैं, उस वहाँ के एरिया की जो, जो चलती है, जो भी क्लाइमेटिक कंडीशंस होती है वो टोपोग्राफी में आ जाता है। क्लाइमेट तो रहता ही बट टोपोग्राफी भी उसको कवर कर लेता है, ठीक है। एंड Soil टाइप्स, भाई मिट्टी किस टाइप की, काली मिट्टी है या लाल मिट्टी है। कोई कोई जैसे अगर ये मिट्टी जो Soil टाइप की हम बात करें, ये बेसिकली कौन ज़्यादा देखेगा इन चीज़ों को, हम नहीं देखेंगे। मैं ये नहीं देखूंगी कि भाई उस राज्य में काली मिट्टी है, उस शहर में काली मिट्टी तो मैं नहीं जाऊंगी, भाई काली मिट्टी है, या मेरा फेवरेट कलर रेड है तो जहाँ रेड मिट्टी है मैं वहाँ जाऊंगी, ऐसा नहीं है। बेसिकली जो आप सोच रहे होंगे कि Soil टाइप से Land यूज़ का क्या लेना देना, Soil टाइप से Land यूज़ का इसलिए लेना देना, जैसे जो एग्रीकल्चर का काम करते हैं भाई, जो खेती बाड़ी करते हैं, अगर उन्हें लग रहा है कि ऐसा ऐसी फसल, ऐसा अनाज हमें उगाना है जो लाल मिट्टी पे ही उग सकता है, जिसके लिए लाल मिट्टी चाहिए होगी या जिसके लिए काली मिट्टी चाहिए होगी, तो वो उनके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, ठीक है। जैसे हम आम इंसान है जो हम खेती बाड़ी नहीं करते तो हम एक बार इसको नहीं देखेंगे, बट अगर आप सोच रहे हैं रिलेट कैसे कर रहा है Land यूज से, तो इसलिए रिलेट कर रहा है क्योंकि जो भाई फार्मर्स होते हैं, एग्रीकल्चरलिस्ट होते हैं, जो भाई काम ही जिनका एग्रीकल्चर का रहता है, कृषि जो करते हैं, जो मतलब जिनको किसान बोलते हैं, तो भाई उनके लिए तो बहुत यूजफुल है, ठीक है।
और हमारे लिए क्या हो गया, हमारे लिए टोपोग्राफी हो गई और क्लाइमेटिक कंडीशंस की भाई वहाँ बारिश होती है उस एरिया में तो हम वहाँ घर नहीं लेंगे, हम वहाँ शिफ्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो ये क्या दिखा रहा है, ये Land का उपयोग दिखा रहा है कि हम तरीके से Land का यूज कर रहे हैं या नहीं कर रहे, तो क्या फैक्टर इंपैक्ट कर रहे हैं, तो इस तरीके से। चलिए देखते हैं आगे। What is soil? Soil क्या है, किस किस को याद है भाई Soil क्या है? फटाफट से मुझे बता दो, जल्दी जल्दी लिख के, मैं वेट कर रही हूँ, दो सेकंड वेट करूंगी, चलो पांच सेकंड वेट करूंगी, मैं काउंट करूंगी, मुझे चाहिए एक आध का आंसर भाई, कोई तो एक हो जो सही आंसर लिखे, गलत भी लिखे कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल कोई बिल्कुल खुली छूट है। कोमल मैम किसी को कुछ नहीं बोलेंगी, वो इवन खुश होंगी कि आप जो है उस एक्टिविटी में परफॉर्म कर रहे हैं। देखिए क्या होता है ना, एक्टिविटी करने से क्या बोलते हैं ना, एक्शंस, एक्शंस करना बहुत ज़रूरी होता है। सिर्फ कहने से या पढ़ने से कुछ नहीं होता कि मैंने पढ़ा दिया आपने पढ़ लिया, स्कूल में मैम ने पढ़ा दिया आपने पढ़ लिया, बुक देख लिया आपने पढ़ लिया, नहीं, उसको जब तक अप्लाई नहीं करोगे ना, जब तक क्या नहीं करोगे, एक्शन नहीं लाओगे, एक्शंस में नहीं लाओगे, कोई फायदा नहीं, कोई काम का नहीं। तो क्या है Soil? Soil एक अगर याद आ रहा हो तो बताया था ना कि थिन जो है सब्सटेंस होता है, बिल्कुल पतली सी लेयर होती है, थिन लेयर होती है अर्थ के सरफेस में, ठीक है, ऊपर जो जमी होती है, ग्रेनी सा सब्सटेंस होता है, तो वो क्या होती है, वो हमारी मिट्टी होती है, Soil होती है, ठीक है। चलिए देखते हैं। The upper most layer of the earth crust is known as soil. भाई एक थिन सी, थिन भी वो बोलते हैं इसको, थिन लेयर का भी आप कह सकते हैं, थिन लेयर क्या कह सकते हैं आप, थिन लेयर, ठीक है। एक थिन लेयर को भी हम क्या कह सकते हैं, मिट्टी कह सकते हैं। बाकी भाई अपर मोस्ट लेयर तो है, है ही अर्थ की, है ना, अर्थ सरफेस में है। जैसे कि मैंने कहा था अर्थ के सरफेस में जो जमा होता है कुछ एक लेयर सी, परत सी जमी होती है, और कैसी परत रहती है, जैसे कि थिन सी होती है। मिट्टी देखी तो है आपने, कितनी पतली सी होती है, बिल्कुल आपने यूं लिया, अगर हवा चली तो यूं उड़ के इधर उधर चली जाती है, तो क्या है ये थिन लेयर होती है, ठीक है। तो upper most layer of the earth crust is known as soil, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। शॉर्ट आंसर टाइप है, वो थे वेरी शॉर्ट, अभी शॉर्ट आंसर टाइप देखते हैं। Comment on the statement land is the most important resource. हमें कमेंट करना है इस स्टेटमेंट की भाई Land इतना इंपॉर्टेंट रिसोर्स क्यों है, ठीक है। चलिए देखते हैं। Land is the most important resource because, भाई क्या लगता है क्यों है Land इंपॉर्टेंट रिसोर्स, ये तो बाद में हम डिस्कस करेंगे क्यों लगता है। Land में हम क्या क्या यूज कर रहे हैं, Land में हम एग्रीकल्चर का काम कर रहे हैं, भाई हम खेती बाड़ी कर रहे हैं Land में, इंडस्ट्रीज जो है अपनी जो है इंडस्ट्रीज जो है खड़ी करी, फैक्ट्रीज बना रही जिसमें से प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, जिन प्रोडक्ट्स हैं वो कपड़े हो गए, शूज़ हो गए, कुछ भी चीज़ें हो गई, बैग्स हो गई, जो भी ऐसे मटेरियल्स जो हम यूज़ करते हैं हमारे काम आ रहे हैं, वो फैक्ट्रीज में बन रहे हैं। फैक्ट्रीज कहाँ सेटअप है, Land में सेटअप है, तो इस काम आ गई, ठीक है। हमारे, हमारे रहने के लिए स्कूल्स की बिल्डिंग हो गई, अस्पताल, हॉस्पिटल्स बनाने के लिए, तो Land कितने तरीकों से यूज़ हो रहा है, कितना फ़ायदा हमें दे रहा है। और भाई अनाज उगाने के लिए, जिस अनाज को बेचा जाता है, जिस अनाज को पूरी दुनिया खाती है, पेट भरती है, जो बहुत ज़रूरी है जीवन के लिए, ठीक है। चलिए, all agricultural and industrial processes depend on it. भाई जो भी एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल प्रोसेस है वो क्या करती है, वो भाई इस पे क्या करती है, निर्भर करती है, डिपेंड करती है, ठीक है।
All living beings, animals and plants are found on the surface of earth. भाई सारे लिविंग बींग्स हो गए, एनिमल्स वगैरह कोई हमको ये थोड़ी दिखते हैं कि ज़मीन के अंदर दबे हुए, हमें Land में दिखते हैं, ठीक है। एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, जो हम पौधे हैं जिनका हम फ्रूट्स खा रहे हैं, हम वेजिटेबल्स खा रहे हैं, तो क्या लगे वो अर्थ में ही लगे हैं ना, तो क्या हो गए, अर्थ क्या मतलब Land क्या यूज़ नहीं है, अर्थ में तो Land है, Land क्या यूजेबल नहीं, इसीलिए भी यूज़ होता है भाई, हम उसमें एनिमल्स होते हैं, साथ में क्या है भाई उसमें प्लांट्स भी लग रहे हैं, जिन प्लांट से पौधों से हम जो है वो सब्जियां खा रहे हैं, फ्रूट्स खा रहे हैं, ठीक है। Land serves as it links between atmosphere, hydrosphere as a biosphere with the lithosphere. वो कंफ्यूज कंफ्यूज मत होना, मैं बता देती हूँ। जैसे तीन होते हैं ना, लिथोस्फीयर एच आई एल का, एच का हाइड्रोस्फीयर, और एक तीसरा कौन सा था, एटमॉस्फेयर था। इनके जो बीच की चीज है, जो इनके बीच का, चलिए इसको अच्छे से ही बनाते हैं, चलो ऐसे नहीं बनाएंगे, अच्छे से बनाएंगे, ठीक है। लिथोस्फीयर का एल आई कर देती हूँ, ठीक है, हाइड्रोस्फीयर का एच कर देती हूँ, ठीक है, और क्या था, एटमॉस्फेयर का ए कर देती हूँ। अब इनके बीच का, इनके बीच का चलिए हम ग्रीन से कर देते हैं, ठीक है। ये जो इनके बीच का जो नैरो जोन है, थोड़ा सा मेरा सर्कल ऐसे ही बना है, आप समझ जाइएगा। इसको क्या बोल रहे हैं, इसको चलिए इसको हम फिर से येलो से कर देते हैं, ये हो जाएगा आपको बायोस्फीयर। बायोस्फीयर इन तीनों का क्या कर रहा है, इन तीनों का बायोस्फीयर यूज कर रहा है, रेड से कर देते हैं इसको, इन तीनों का यूज कर रहा है। कौन कर रहा है भाई, बायोस्फीयर इन तीनों का यूज कर रहा है, मतलब प्लस हो रहा है, ये कॉम्बिनेशन चल रहा है, ठीक है। इन तीनों को मिला के लिथोस्फीयर, लिथोस्फीयर किस लिए था ये भी लिख लेते चलिए। लिथोस्फीयर था Land के लिए, किसके लिए था लिथोस्फीयर, Land के लिए था। हाइड्रोस्फीयर Water बॉडीज, लिथोस्फीयर क्या हो गया, Water बॉडीज हो गया। एटमॉस्फेयर गैसेस, एटमॉस्फेयर क्या हो गया, एटमॉस्फेयर हो गया गैसेस, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा रेड से ही दिखा देते कि इसकी बात हो रही है भाई, इसकी बात हो रही है और इसकी बात हो रही है। अब इससे अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। मैं तो बोलती हूँ अगर आपके पास कॉपी पेन है अपने साथ रखिए, ड्रॉ करेंगे ना तो ये शॉर्ट फॉर्म जैसा एक शॉर्ट का शॉर्ट तरीका है, इससे जल्दी याद हो जाएगा आपको। जो कंफ्यूजन हो रहा था ना, ये बायोस्फीयर, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर क्या है, ये नैरो जोन कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कंफ्यूजन है, तो एक बार इसे समझ लेते हैं। अच्छा ये क्वेश्चन आया तो आपको एक तरीके से मैं समझा रही, तो आप अगर कॉपी में नोट डाउन करेंगे ना तो तुरंत आपको समझ में आ जाएगा। बाकी मैं समझा देती हूँ। लिथोस्फीयर भाई जो Land, Land आता है लिथोस्फीयर के अंदर, इसको बोलते हैं हिंदी में स्थलमंडल, तो Land, ठीक है। हाइड्रोस्फीयर, एच के लिए हाइड्रोस्फीयर यानी Water बॉडीज, अपना जैसे पॉन्ड्स हो गए, तालाब हो गए, है ना, और साथ में क्या हो गया आपके सी हो गए, ओशन वगैरह, ये Water बॉडीज के अंदर आ जाएगा। उसके बाद गैसेस किस में आ रहा है, एटमॉस्फेयर के अंदर आ रहा है, ए मतलब एटमॉस्फेयर। अब जब ये तीनों का कॉम्बिनेशन हो रहा है ना, जो प्लस बनाया है, ये जो प्लस बनाया है यहाँ पे, ये क्या बना रहा है, ये आपका बना रहा है भाई बायोस्फीयर बना रहा है। और बायोस्फीयर इन इनके बीच का क्या एक छोटा सा जोन है, इसलिए मैंने छोटा सा सर्कल बनाया है, ठीक है। इनके बीच में आ रहा है, इनको कनेक्ट करके यूज कर रहे हैं, तो क्या है वो बायोस्फीयर है, ठीक है। तो क्या है भाई, Land serves at it, it links between atmosphere, hydrosphere as a biosphere with the lithosphere. मतलब land, land as a lithosphere बोल रहे हैं ना, Land को as a lithosphere, Land को क्या बोल रहे हैं, चलिए ये नहीं दिख रहा होगा आपको, एक मिनट इसको रब कर देते हैं, ग्रीन पेन से बनाती हूँ अच्छे से दिखेगा, ठीक है। Land क्या दिख है, जो ये Land है किसको कनेक्ट कर रहा है, ये ये Land की जो बात हो रही कि land serves at it links between, land एक लिंक बता रहा है, ये तीनों क्या आपस में जुड़े हुए हैं, ये जो तीनों हैं लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, ये तीनों जुड़े हैं आपस में, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर जो है Land को हटा दिया जाए या लिथोस्फीयर को हटा दिया जाए तो बाकी से काम चल जाएगा, नहीं। मैंने बताया था ना बहुत अच्छे से कि अगर पानी है पीने को, खाना है खाने को, ठीक है, बट रहने को जो है बोलते हैं ना आपको रहने को ज़मीन ही नहीं है तो कहाँ रहोगे, तो Land ज़रूरी है। पान पीने को पानी नहीं है तो जो है हाइड्रोस्फीयर यानी वाटर बॉडीज ज़रूरी है, ठीक है। गैसेस नहीं भाई ना, ऑक्सीजन नाइट्रोजन जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड ज़रूरी होता है जीवन के लिए, है ना, सांसें चलाने के लिए, तो वो नहीं है तो उसके बिना क्या काम चलेगा, नहीं चलेगा। तो तीनों का होना बहुत ज़रूरी। तो इसलिए क्या कह रहे हैं ये लिंक बिटवीन, मतलब ये इनके साथ देता है, इनके लिंक करता है। लिंक बिटवीन होता है कि इनके बिटवीन लिंक होता है, इन तीनों के बीच का, मतलब इन तीनों के साथ को लिंक करके चलता है और क्या बनाता है, बायोस्फीयर। तो Land का यूज ये बता रहे हैं, Land का बेसिकली यूज जो है वो ये बता रहा है कि अगर Land यहाँ नहीं होगा ना, अगर इस Land को यहाँ हटा दिया जाए तो तीनों किसी काम के नहीं है, ये तीनों किसी भी काम के नहीं है। लिखो जल्दी से, अगर Land हटा दिया जाए, तीनों में से एक भी चीज हटा दिया जाए, किसी काम का नहीं है, इसीलिए कह रहे हैं लिंक सर्व करता है, ठीक है। अगर मैं इसे Land को यहाँ से रब कर दूं, यहाँ से Land को रब कर दूं, ये लिथोस्फीयर वगैरह रब कर दूं, तो ये जो इतने बच रहे हैं ना, ये किसी काम के नहीं है। इवन इन अगर Land को रख के Water हटा दूं या एक ही हटा दूं तो किसी काम के नहीं, सबका होना बहुत जरूरी है। तो Land क्या दिखा रहा है, Land दिखा रहा है लिंक। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आपने ये ड्रॉ किया होगा, ठीक है। चलिए, Why is land use pattern changing? भाई जो Land को यूज करने का तरीका है, जो Land को यूज करने का तरीका है वो पैटर्न क्यों चेंज हो रहा है, है ना। जैसे पहले कृषि के लिए यूज होता था, है ना, एग्रीकल्चर के लिए यूज होता था, अब क्यों चेंज हो रहा है? अब बन रही भैया बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, है ना, पानी कम पड़ रहा है, जो है फॉरेस्ट की कटाई हो रही है, तो ऐसा क्यों है कि क्यों ये जो पैटर्न है ये चेंज हो रहा है? क्या चेंज हो रहा है, किसकी बात कर रहे हैं हम? Land use पैटर्न की। किसकी बात कर रहे हैं हम? Land use पैटर्न की। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं।
मतलब आपका आंसर देखते हैं। Land use pattern is changing because of the following reasons. कुछ कारणों के कारण जो Land का यूज करने का पैटर्न है वो चेंज हो रहा है। देखते हैं क्या क्या रीजंस है। People started encroaching, encroaching the common lands to build up commercial areas. जो Land है, जो पीपल है, लोग हैं, वो क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे कमर्शियल एरिया बनाने के लिए। कमर्शियल एरिया मतलब भाई इंडस्ट्रीज वगैरह से रिलेटेड आप कह लीजिए। तो क्या कर रहे हैं, Land का यूज कर रहे हैं कमर्शियल एरिया बनाने के लिए, ठीक है। साथ में हाउसिंग कॉम्प्लेक्सेस, भाई घर वगैरह बनाने के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। इन द अर्बन एरियाज, भाई जो शहरी इलाकों की बात कर रहे हैं वहां के लिए ये यूज कर रहे हैं। तो Land को क्या कर रहे हैं, डिग्रेड करते चल रहे हैं, अपने लिए यूज कर रहे हैं। फॉरेस्ट वगैरह की कटाई हो रही है, भाई साफ सुथरी जगह सब वो काट पीट के पेड़ पौधों को काटा जा रहा है, वहां पे बिल्डिंग्स खड़ी की जा रही है, इंडस्ट्रीज बनाई जा रही है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एनरोच, एनक्रोचिंग मतलब आगे बढ़ रही है, चीज को यूज करने के लिए उसको खराब करते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। कॉमन लैंड्स, कॉमन लैंड्स मतलब जो कोई भी यूज कर सकता है। मैंने पढ़ाया था Land एक प्राइवेट Land होता है, जैसे मैं मेरे घर में रह रही हूँ तो वो मेरा प्राइवेट Land है, आप रह रहे हैं आपका प्राइवेट Land है। बट अगर सबको यूज कर सकते हैं, जैसे पार्क वगैरह ऐसी कोई जगह हो गई तो क्या हो गया, सबका Land हो गया, तो वो कम, जो है कॉमन बोलते हैं और उसे कम्युनिटी Land भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए हाउसिंग कॉम्प्लेक्सेस बनाने के लिए हो गया। And to expand the agricultural land in rural areas. चलिए ये तो हम अर्बन एरियाज की बात कर रहे हैं, बट अगर हम रूरल एरियाज की भी बात करें तो जो है, जो है फार्मर्स लोग हैं अपने भाई चाहेंगे ना कि ज़्यादा से ज़्यादा खेत हो, उनको भी तो अर्निंग करनी है, अनाज उगाएंगे, अर्निंग करेंगे, पैसा आएगा, अपना घर चलाएंगे, अपनी जीविका चलाएंगे। तो क्या है, ये भी एक्सपांड करते हैं भाई एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़, अपनी चीज़ें, खे-, खेती बाड़ी बनाते हैं ताकि जो है रूरल एरियाज में ये सब हो, ठीक है। Cultural changes which are taking place in our society, और कुछ कल्चरल चेंजेस भी हैं जो कल्चर में चेंज आ रहे हैं। जैसे होता है ना कि आजकल क्या ट्रेंड हो गया है कि भाई घर में चार लोग हैं, कोई जॉब करने लग गया है तो बोलते हैं ना अपने नाम का एक फ्लैट लेके रख लो भाई, एक घर भी बना लो, भले ही अभी ऐसी नीड नहीं है बट यूज़ कर रहे हैं Land भले वहाँ पे। और क्या है, जब Land वो देख रहे हैं ज़रूरत बढ़ रही है पॉपुलेशन की, तो क्या करेंगे भाई, कट-, काटेंगे ना पेड़ों को, काट के प्लॉट्स बनाएंगे, पेड़ बर्बाद करेंगे। तो धीरे धीरे क्या है, Land का जो पैटर्न है यूज़ करने का चेंज हो रहा है, ठीक है। चलिए, what are the methods of soil conservation, ये आपके लॉन्ग आंसर टाइप है और ये काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग है कि जो है Soil को कंजर्व करने के लिए क्या क्या मेथड्स थे। काफ़ी सारे मेथड्स पढ़े थे, I hope कुछ कुछ याद हो। मल्चिंग पढ़ा था हमने, हमने क्या पढ़ा था, हमने मल्चिंग पढ़ा था, मल्चिंग पढ़ा था, शेल्टर बेल्ट्स पढ़े थे, और भी हैं, या तो मैं दो ही लिख रही हूँ, बाकी आप कमेंट्स में लिखो। हमने क्या पढ़े थे, मल्चिंग पढ़ा था, शेल्टर बेल्ट्स पढ़ा था। बाकी फटाफट पाँच सेकंड का टाइम दे रही हूँ, कमेंट में लिखो अगर किसी को एक दो जो भी जितना भी याद है, पूरे नहीं एटलीस्ट एक दो भी याद है तो फटाफट लिखो। ये सामने लिखे ये भी लिखो तो आपको और जल्दी याद होंगी चीजें। तो अलग अलग तरीकों से क्या है मेथड्स। और पहली बात Soil कंजर्वेशन का मतलब Soil को बचाना, रिजर्व करना, प्रिजर्व करना, ठीक है। चलिए देखते हैं।
मल्चिंग, सबसे पहले जो मैंने लिखा था वही आ गया mulching. The bare grounded between plants is covered with a layer of organic matter like straw. It helps to retain soil moisture. मैंने बताया था ना, जैसे मैं इसी में दिखा देती हूँ, ये जो पेन है मैं पकड़ी हूँ, ये पेड़ समझ लीजिए, और ये जो आसपास का एरिया है हाथ का मेरा, तो ये खुला हुआ है, यहाँ मिट्टी ऐसी खाली दिख रही है और यहाँ तो पेड़ लगा है, तो यहाँ मैं क्या कर दूंगी, ढाक दूंगी, किसी भी चीज़ से कवर कर दूंगी। और किसी भी चीज़ कौन सी, किसी भी चीज़ में आ जाएगा आपका, जैसे घास फूस आ जाएगी, पेड़ पत्ती आ जाएगी, उनसे हम कवर कर देंगे, तो जब इसमें पानी जाएगा तो धीरे धीरे जो है Soil की मॉइस्चर जो है, Soil की नमी बनी रहेगी, ऐसे ही वो खुले में नहीं रहेगी, बर्बाद नहीं होगी, Soil की नमी बनी रहेगी तो Soil भी सेफ रहेगी, ठीक है। तो एक ये प्रोसेस होती है मल्चिंग की। मतलब ये जैसे मैंने बना दिया ना, ये एक Land है, ठीक है, यहाँ पे एक पेड़ लगा है, ग्रीन कलर से ही बना देते हैं, ये पेड़ बना है, और ये जो खाली एरिया है, ये जो खाली एरिया है, ये जो बीच के खाली एरिया बच रहे हैं, इतना खाली है, ये जो खाली एरिया है, ये जो एम्प्टी एरिया है, इन एरिया को किसी चीज़ से कवर कर दिया। और वो चीज़ क्या है, जैसे आपने घास फूस से कवर कर लिया, पत्तियों से कवर कर लिया, ठीक है, कवर कर लेंगे तो जो Soil है उसमें मॉइस्चर बना रहेगा, ठीक है। तो ये जो पेड़ वाला एरिया, तो ऑब्वियसली पेड़ तो रहेगा, पेड़ को तो हटाएंगे नहीं ना, बट जो आसपास की मिट्टी जो खाली है उस एरिया में लोग कवर कर देते हैं, ठीक है। क्या कर देते हैं, कवर कर देते हैं लेयर को, ठीक है। क्या कर देते हैं, लेयर को कवर कर देते हैं। और किन चीज़ों से, ऑर्गेनिक मैटर, क्योंकि ये जो पेड़ पत्ती की बात करें ना, जिनसे कवर कर रहे हैं, ऑर्गेनिक चीजें हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गई, प्रोसेस ऑफ मल्चिंग हो गई। Now contour barriers, stones, grasses, soil are used to build barriers along contours. Trenches are made in front of the barriers to collect water. ये थोड़ा सा काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग था, इसकी भी मैं ड्राइंग आपको बड़े अच्छे से बना देती हूँ, ठीक है भाई। ये पहाड़ ले लिया हमने, नहीं ग्रीन, हाँ येलो ही कलर से लेंगे, चलिए पहाड़ ले लिया हमने। अभी ऐसे मैंने बना दी डिज़ाइन, अलग अलग बैरियर्स ऐसे बना दिए, ठीक है। और ग्रीन कलर से मैं बना देती हूँ, यहाँ पे पेड़ पौधे लगे, ये पेड़ पौधे लगे। अब यहाँ पे जो रेड से बैरियर के लिए बना देती हूँ, जैसे बैरियर लगा दी, इसको ऐसे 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 कर देती हूँ। अब क्या होगा, ये इस, इस ये बैरियर से क्या हो रहा है, अब जैसे पानी बह रहा है ना, बारिश होगी तो क्या होगा, पहाड़ से अगर बा-, जैसे बारिश हो रही है तो पहाड़ से मिट्टी सीधे बह के बर्बाद हो जाएगी, इरोज हो जाएगी, Soil इरोजन हो जाएगा, पूरी मिट्टी की जो अच्छी लेयर है जो काम आती है अपर लेयर, वो पूरी बह के चली जाएगी, ठीक है। बट बैरियर बनाने से क्या होगा, पानी पहले गिरेगा, पानी गिरेगा, पानी पहले गिरेगा, ठीक है, और यहाँ थोड़ा रुक जाएगा, यहाँ स्टोर हो जाएगा, फिर फ्लो बनेगा, फिर यहाँ पे थोड़ा थोड़ा स्टोर हो जाएगा। तो क्या है, मिट्टी बर्बाद नहीं होगी, मिट्टी धीरे धीरे यहाँ स्टोर होती जाएगी। इस जगह पे जैसे मिट्टी यहाँ जम जाएगी, थोड़ी सी मिट्टी यहाँ जम गई, थोड़ी सी मिट्टी यहाँ जम गई। तो ये कॉन्ट्यूर बैरियर्स, बैरियर्स मतलब का बैरियर का मतलब तो पता ही होगा ना, रोकना, किसी के लिए बैरियर लगाना। हम बोलते हैं ना, अरे आप मेरी जो मेरे सपने उसमें आप बैरियर लगा रहे हैं, रोक लगा रहे हैं, मुझे स्टॉप करना चाह रहे हैं, रोकना चाह रहे हैं, तो वही बैरियर वाली बात है, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं, ये जो लगे हैं ये बैरियर है, ठीक है। अब ये पानी बह के आएगा, ऑब्वियसली बहेगा, रोक तो सकते नहीं है, बट थोड़ा सा यहाँ मिट्टी जमा हो जाएगी, स्पीड कम हो जाएगी, फिर ये आगे बढ़ेगा, मिट्टी यहाँ जो है जमी रहेगी, बर्बाद होकर नीचे नहीं जाएगी, पानी यहाँ जमा हो जाएगा तो नमी बनी रहेगी मिट्टी की। तो इसलिए यूज़ की जाती है कॉन्टूर बैरियर्स। तो क्या है, स्टोन्स हो गए, ग्रासेस हो गए, Soil, क्या क्या यूज़ कर सकते हैं हम बैरियर बनाने के लिए। अब भाई जो बैरियर है, ये जो येलो लाइन दिख रही है, तो इसमें यूज़ क्या कर सकते हैं मैम, ये यूज़ कर सकते हैं हम, स्टोन्स यूज़ कर सकते हैं, पत्थरों का मतलब घास का यूज़ कर सकते हैं और मिट्टी का यूज़ कर सकते हैं to build barriers along contours, है ना। ये जो है कॉन्ट्यूर्स। अब ये ट्रेंचेस क्या है, ये जो गोल गोल यहाँ दिख रहा है ना, इस एरिया में बना देती हूँ, यहाँ पे जो है ऐसे थोड़ा सा कट ऐसे रहता है यहाँ पे, है ना, तो ये ट्रेंचेस हैं, यहाँ पे जो है ऐसे रहता है ट्रेंचेस, तो पानी थोड़ा थोड़ा यहाँ से ऐसे निकल के चला जाता है, तो ये क्या है, ट्रेंचेस हैं, ठीक है। Trenches are made in front of the barriers to collect water. अब वो क्या होता है, ट्रेंचेस रहता है यहाँ पे, तो Water यहाँ पे क्या है, कलेक्ट हो जाता है, Water यहाँ पे कलेक्ट हो जाता है, ठीक है। रॉक डैम क्या होते हैं, Rocks are piled up to slow down the flow of water. This prevents gullies and further soil loss. मतलब वही थोड़ा सा कॉन्टूर बैरियर जैसा है, मतलब ऐसे पहाड़ है, वहां पे पत्थरों के ऐसे मतलब लाइन से पत्थर बिछा दिए जाते हैं ताकि जो पानी गिरे मिट्टी बह के एकदम से बह ना जाए तो वहां पे जम जाएगी, है ना। रॉक्स के कारण बैरियर बन जाएगा तो मिट्टी वहां पे जम जाएगी। तो क्या होगा, स्लो डाउन कर देता है Water का फ्लो, पानी का जो फ्लो है, जो पानी का बहाव है Water का, एकदम से नहीं होता, स्लो कर देता है। तो जब वही चीज़ स्लो होगी तो बहेगी क्यों मिट्टी, तो स्लो करके रखता है, ठीक है। तो this prevent gullies and further soil loss. Gullies मतलब वो जो पूरा पानी की लाइन ऐसे बन जाती, पानी वेस्ट होता है, उसकी गलीज बन जाती ना, अलग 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 ऐसे इधर चले जाते हैं। और Soil लॉस, मिट्टी तो बचा रहे हैं हम, पढ़ क्या रहे हैं, हमारा जो क्वेश्चन है वो हमारा यही है Soil कंजर्वेशन का। क्या है, Soil कंजर्वेशन की बात करें तो मिट्टी क्या है, इससे बचेगी, है ना, इरोज नहीं होगी, बहेगी नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। टेरेस फार्मिंग। टेरेस फार्मिंग जैसे यहाँ पे ना एक फ्लो में नहीं पानी बहेगा, पहाड़ जो पहाड़ी लोग हैं उनको समझ में आ ही जाएगा ये चीज़ें, जैसे मैं भी पहाड़ी तो मैंने चीज़ें देखी हैं, क्या होता है ना, पहाड़ ऐसे होते हैं अगर कटे काटेंगे नहीं पहाड़ों को तो पानी सीधे बह जाएगा, मिट्टी बर्बाद हो जाएगी। जैसे मैंने कॉन्टूर बैरियर्स में एग्जाम्पल दिया था, रॉक डैम में एग्जाम्पल दिया था। ये लोग क्या करते हैं, ये लोग ऐसे कट बना दिए ना, आपने देखा फ्लैट सर्फेसेस हैं। अब भाई आप फ्लैट सर्फेसेस का आप एग्जाम्पल ले लो सीढ़ियों का, बहुत बढ़िया, आपके घर में सीढ़ियां हैं, आप पानी फेंकोगे तो एकदम से नहीं जाएगा, थोड़ा सीढ़ी से ऐसे रुका रहेगा, फिर थोड़ा इस सीढ़ी में पानी रुका रहेगा, आप देखेंगे ना कितना भी सुखा दो थोड़ा थोड़ा पानी सीढ़ियों में जो है बचा रहेगा, जो स्टोर रहेगा। इसीलिए होती है टेरेस फार्मिंग। अब क्या होती है, यहाँ पे लोग फार्मिंग कर देते हैं, खेती बाड़ी कर लेते हैं, जैसे कोई भी उनको अनाज जो भी लगाना है वो लगा लेते हैं। तो यहाँ पे पानी भी ये दिख रहा है, पानी कितना अच्छा स्टोर है, जबकि पहाड़ में बना है ये, पानी स्टोर हो गया तो ये मॉइस्चर के लिए भी अच्छा है, Soil के, और अनाज के लिए भी अच्छा है, खेती बाड़ी के लिए भी अच्छा है। तो ये हो गई टेरेस फार्मिंग, ठीक है।
Broad flat steps और terraces are made on the steep slopes. Steep मैं कई बार आपको बता चुकी हूँ, ऐसी जो खड़ी चढ़ाई बोलते हैं ना, बिल्कुल खड़ी चढ़ाई, ये तो फिर भी थोड़ी इतनी नहीं है, एक मिनट मैं इसमें दिखा देती हूँ। एक पहाड़ आपके ऐसे होते हैं, थोड़े से ऐसे बनते हैं, एक बिल्कुल ऐसे होते हैं, बिल्कुल खड़े में ऐसे पहाड़ है ना, चढ़ने में उनमें दिक्कत होती है, गाड़ी चलाने में उनमें दिक्कत होती है, तो पानी कितनी स्पीड से बहकर आएगा। यहाँ तो फिर भी थोड़ा सा ऐसा ऐसा है, बिल्कुल आप जैसे स्लोप्स में जाते हो ना, फिसल पट्टी देखिए कितनी तेज फिसलते हो, अगर वो थोड़ी सी ऊंची होगी तो थोड़ी प्रॉब्लम होगी आपको। तो क्या है, ब्रॉड फ्लैट स्टेप्स, स्टेप्स और terraces are made on the steep slopes. जो स्टीप स्लोप्स है, जो ऐसी खड़ी चढ़ाई है, उनमें बनाया जाता है टेरेस जैसा, जैसे कि मैंने बताया ना terrace. So that flat surfaces are available to grow crops, they reduce surface runoff and soil erosion. जैसे कि मैंने बताया था, पूरा जो सरफेस वो बहेगी नहीं Land की, Soil की, वो Soil इरोजन को रोकेगी, बचाने का काम करेगी। आप खुद देख रहे हैं ना इमेज में कैसे जो मिट्टी भी जमी दिख रही है, पानी भी जमा दिख रहा है, बिल्कुल बह नहीं रहा है, ठीक है। इंटरक्रॉपिंग, इंटरक्रॉपिंग क्या होती है? Different crops are grown in alternate rows and are sown at different times to protect the soil from from rain wash. बहुत ईजी है, इसको भी बना के दिखा देती हूँ, क्लियर कर लेते हैं। जैसे एक क्रॉप आपकी ये लग गई, ठीक है, एक क्रॉप आपकी ये लग गई, फिर से आपने एक क्रॉप ये वाली लगा ली, थोड़ी दूर दूर हो गई है, एक क्रॉप आपने ये लगा ली, ये क्या हो गई आपकी ए क्रॉप, ये बी है, फिर से ये आ गई, फिर से ये बी आ गई। तो ये इंटरक्रॉपिंग मतलब अलग अलग दो क्रॉप आपने एक साथ लगा ली। हो सकता है आप अलग टाइम पे उगा रहे हो, बट आपने इतना स्पेस बना लिया कि दो दो क्रॉप लग रही है। जैसे एक क्रॉप है, कोई भी लगा सकते हैं, दूसरी क्रॉप है, फिर वही पहली वाली आ गई, फिर से दूसरी वाली आ गई। तो ये क्या है आपकी intercropping. Different crops are grown alternate rows. Alternate बोलते हैं ना, एक के बाद एक फिर से दूसरा शुरू हो जाए, तो ये क्या बोलते हैं, इसे ऑल्टरनेट बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गई ऑल्टरनेट आपकी डिफरेंट क्रॉप्स यानी इंटरक्रॉपिंग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। Contour plugging. Plugging parallel to the contour of a hill slope to uh, form a natural barrier for water to flow down the slope of trees are plant, planted to check the wind. देखिए ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, इसका भी बना देते हैं। ऐसा है, ये पहाड़ है, ठीक है, पहाड़ में ऐसे ऐसे गोल गोल जाते हैं ना, जिसमें आप लोग जो पहाड़ी लोग जो जाते रहते हैं गाँव वगैरह, वैसे चक्कर आते हैं, ऐसे फिर घूम के इधर से आएंगे, फिर ऐसे जाएंगे, फिर घूम के इधर से। तो ये जो है ना, यहाँ पे जो रेड से कर देती हूँ, चलो ग्रीन, हाँ रेड से ही कर देती हूँ, ये ऐसे जो है बैरियर्स बन जाएंगे। मतलब पहले ही समझ लेते हैं, जैसे पहाड़ है, पहाड़ के ऐसे ऐसे आप लोग वो कर रहे हैं, मतलब इस टाइप में ऐसे घुमा घुमा के आप जो बैरियर्स लगा रहे हैं। कॉन्टूर बैरियर्स में ऐसे लंबे में आपने देखा था, बट पहाड़ है तो पहाड़ के ऐसे गोल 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 इस टाइप से पूरी जगह बैरियर लग रहा है, पूरी जगह बैरियर लग रहा है, तो वही वाली बात है, मिट्टी बहेगी नहीं, Soil बची रहेगी, जो है Water भी सरफेस में सेफ रहेगा, रन ऑफ नहीं होगा, ऐसे बह के नहीं जाएगा। तो यही होता है आपका जो है कॉन्टूर प्लगिंग, ठीक है। अब ये जैसे ऐसे गोल गोल ऐसे कर दिए ना, अब यहाँ पे जैसे आपने पेड़ क्रॉपिंग लगा दी, कुछ भी Soil जो है आपने फसल वगैरह लगा दी, ऐसे आप ही समझ लीजिए, ठीक है। ये हरा हरा है यानी आपने कुछ भी प्लांटेशन कर दिया, ये समझ लीजिए आप।
ठीक है, ऐसे पहाड़ है, पहाड़ के ऐसे गोल गोल आसपास, ठीक है, ठीक है। तो लास्ट है आपका shelter belts. In the coastal and dry regions rose movements to protect soil cover. हमने डिस्कस किया था एमसीक्यूज में भी, है ना। क्या था भाई, ऐसे जैसे मैं हूँ, मैं छोटे, मैं मतलब मैं कोई Land हूँ या मिट्टी है या छोटे से पेड़ कह लीजिए, मैं या मैं कोई छोटी सी क्रॉप हूँ प्यारी क्यूट सी, और अब जो है हवा आने वाली है बहुत तेज, तो क्या होगा, जो मिट्टी बहेगी, मेरे जो है मैं क्रॉप हूँ तो मेरे आसपास जो मिट्टी है जिस पे मैं लगी हूँ वो बह जाएगी, तो प्रॉब्लम होगी, Soil की अपर लेयर क्या होगी, बर्बाद होगी, ठीक है, उड़ के चली जाएगी। तो बड़े बड़े क्या लगा दिए जाते हैं, बड़े बड़े शेल्टर बेल्ट लगा दिए जाते हैं। हाँ, जैसे इसमें देख लीजिए आप इमेज में और अच्छे समझ में आएगा, ये बड़े बड़े पेड़ लगे, रोज में लगे, देखिए क्या है, कैसे लगे, प्रॉपर रोज में, एक अच्छी सी सही से, जैसे स्कूल की लाइन होती है ना, बच्चे खड़े रहते हैं, तो वैसे ही चुपचाप अच्छे बच्चों की तरह खड़े हुए हैं, रोज में बने हुए हैं, ठीक है। तो आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। तो जो पीछे के छोटे बच्चे हैं, जैसे आप समझ लीजिए सीनियर बच्चे हैं ट्वेल्थ इलेवन क्लास के, और ये छोटे हैं जो भाई किंडरगार्टन वाले हैं, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, शेल्टर बेल्ट। और बिल्कुल हाथ ऐसे पकड़ के समझ लीजिए, ऐसे खड़े कि नहीं पीछे हम कुछ नहीं होने देंगे। और इससे क्या होता है, विंड की मूवमेंट भी चेक होती है, हवा जिस तरफ बहेगी तो ये समझ में आता है कि भाई हवा का जो रुख है इस तरफ है या इस साइड है या इस साइड है, इससे पता चल जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, शेल्टर बेल्ट। इससे क्या फायदा होता है, जो मिट्टी है ना पीछे, जैसे Land है, खाली Land हो गया या क्रॉप्स लगी हुई है, तो मिट्टी उड़ के दूसरी जगह नहीं जाती। हवा पे क्या है, काफी तेज जो हवा आती है पेड़ एकदम से रोक लेते हैं, बहुत ज्यादा नहीं रोक पाते, मतलब ऐसा नहीं कि पूरी हंड्रेड परसेंट रोक ली, एट्टी परसेंट हो सकता है, सिक्सटी परसेंट हो सकता है, बट जो बच सकता है एटलीस्ट काफी है, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट भी। और जो उड़ रही है वो तो उड़ेगी, बट एटलीस्ट सारी मिट्टी जो है अपर लेयर पूरी बर्बाद ना हो जाए, उड़ के दूसरी तरफ ना चली जाए, तो क्या होती है, इसलिए शेल्टर बेल्ट। हम पढ़ क्या रहे हैं, हम Soil कंजर्वेशन पढ़ रहे हैं, तो इसीलिए जो, जो है टाइप्स थे Soil कंजर्वेशन के, ठीक है। एक बार फिर से ऐसे देख लेते कौन से कौन से थे। सबसे पहले हमने मल्चिंग पढ़ा था, then हमने पढ़ा था कॉन्टूर बैरियर्स। कॉन्टूर बैरियर्स में क्या, मल्चिंग का पहले देख लेते हैं। मल्चिंग मतलब भाई ये पेन है, आसपास हमने जो है बिछा दिया है, तो ऑर्गेनिक चीज़ें रख दी, पत्ती जो है पेड़ घास फूस वगैरह रख दिया तो ढक गई मिट्टी यहाँ की, तो मॉइस्चर नमी जमी रहेगी, और बीच में तो पेड़ लगाई है, ये मल्चिंग हो गई। दूसरा कॉन्टूर बैरियर्स। कॉन्टूर बैरियर्स कैसे थे भाई, बैरियर लगा दिया, बैरियर किससे बनाया, Soil से बना दिया है ना, बैरियर मिट्टी का हो गया या कोई पत्ती वगैरह का हो गया तो उससे बैरियर बना दिया, ठीक है। पानी एकदम से बहेगा, रुकेगा थोड़ा यहाँ पे, मिट्टी मिट्टी भी नहीं बहेगी, पानी भी स्टोर हो जाएगा ट्रेंचेस के थ्रू, ठीक है। उसके बाद फिर जो है दूसरे बैरियर से टकराएगा, पानी जो है ट्रेंचेस में स्टोर होगा और साथ में मिट्टी भी एकदम से नहीं बहेगी, रुक जाएगी। फिर ऐसे करते करते अलग अलग बैरियर्स बनाए जाते हैं, तो ये हो गया कॉन्टूर बैरियर्स। अब रॉक डैम, वही जैसे बड़ा सा रॉ मतलब कुछ भी जगह है जहाँ से जो है पानी बह रहा है, मिट्टी बह सकती है, तो वहाँ पत्थर रख दिए, खूब सारे रॉक्स रख दिए, तो मिट्टी बह के ऐसे सड़क में या कह लीजिए गलीज नहीं बनेगी, ऐसे बर्बाद नहीं होगी ना, Water बर्बाद मतलब ऐसे बहेगा तो गलीज ऐसा नहीं बनेगी, तो क्या हो जाएगा, मिट्टी इरोज नहीं होगी, बह के नहीं जाएगी, मिट्टी जम जाएगी, तो क्या होगा, रॉक डैम इसे रोक लेता है। तो इसलिए रॉक्स का एक डैम जैसा बना लिया जाता है, ठीक है, रोकने के लिए, बहाव को रोकने के लिए, ठीक है।
फिर हमने पढ़ा था टेरेस फार्मिंग, ये रही भाई सीढ़ी नुमा टाइप की, जो आपके घर की सीढ़ियाँ याद कर लीजिए, आपने पानी डाला तो आप देखेंगे ना एकदम से नहीं बहेगी, पानी तो ऑब्वियसली बहेगा, रोक सकते नहीं, बट थोड़ा थोड़ा हर सीढ़ी में स्टोर हो जाएगा। तो ऐसे ही थोड़ा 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 यहाँ स्टोर है, तो यहाँ पे क्रॉप्स लग रही है, मिट्टी भी अच्छी जमी हुई है, पानी भी जमा हुआ है, ठीक है, टेरेस फार्मिंग। Then intercropping, भाई एक तरफ ए साइड की लगाई, फिर बी की फसल लगा ली, फिर ए की लगा ली, फिर बी की लगा ली, फिर ए फिर बी, ऐसे कर करके अलग अलग क्रॉप्स यानी इंटरक्रॉपिंग हो गई, ठीक है। Then contour plugging, contour plugging मतलब ऐसे पहाड़ है, इसके पास से पूरा घुमाते हुए आसपास से ऐसे प्लगिंग कर दी, ये पहाड़ के ऐसे घुमा घुमा के ऐसे चारों, मतलब पूरे और राउंड साइड पूरे जो है बैरियर लगा दिए, मतलब प्लगिंग कर दी, तो क्या हो गया, कॉन्ट्यूर प्लगिंग हो गया, ठीक है। और इससे क्या होता है, कॉन्ट्यूर प्लगिंग से वही जो पानी बहता है एकदम से जो है मिट्टी बहेगी नहीं, पानी नहीं बहेगा, स्टोर रहेगा, न, जो है मिट्टी की नमी बनी रहेगी, मिट्टी की लेयर बर्बाद नहीं होगी। देन हमने शेल्टर बेल्ट्स पढ़े थे भाई, जो वही मैंने एग्जाम्पल लिए थे ना इलेवन ट्वेल्थ क्लास के बच्चे जो किंडरगार्टन के बच्चों को बचा रहे हैं कि एकदम से उड़ ना जाए, हवा में बह ना जाए, उनको कुछ हार्म ना पहुंच जाए। तो ऐसे ही जो पेड़ हैं जो रोज में खड़े बचा रहे हैं कि भाई मिट्टी एकदम से उड़ के ना बह जाए, अपर लेयर मिट्टी की बर्बाद ना हो जाए और विंड की जो है स्पीड भी चेक हो जाती है इससे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन आपका जो है लॉन्ग आंसर में सेकंड है, नाइन्थ है वैसे। डिफाइन द फॉलोइंग, क्या क्या डिफाइन करना है हमें, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स क्या होती है भाई, बायोस्फीयर्स क्या होते हैं और इकोसिस्टम क्या होता है। कॉमन प्रॉपर्टी नाम से ही समझ में आ रहा है, कॉमन मतलब हम बोलते हैं ना अरे यार ये तो बहुत कॉमन गेम है। कॉमन गेम क्यों, ये तो सभी खेलते हैं, या हम ये भी बोलते हैं ये तो बहुत कॉमन जो है फोन है, कॉमन ट्रेंड है, हर कोई यही काम कर रहा है। कॉमन मतलब हर कोई ये चीज़ कर रहा है, हर कोई यूज़ कर रहा है, हर किसी को ये पता है, तो ये क्या हो गया कॉमन। अब बात हो रही कॉमन, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स, यानी कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स मतलब ऐसी प्रॉपर्टी जो बिल्कुल कॉमन है, हर कोई यूज कर सकता है, ऐसा नहीं कि ओनली रिच के लिए, पुअर के लिए, मैन वुमेन, कोई भी यूज कर सकता है, ठीक है। तो ये क्या हो गई कॉमन प्रॉपर्टी, ये तो हम डिस्कस करेंगे अभी बाद में। उसके बाद है आपका बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्या था एक बार फिर से बता देती हूँ। बायोस्फीयर आपका भाई ये लिथोस हो गया, ये हाइड्रोज हो गया, साथ में आपका क्या था, ये आपका हाँ एटमॉस्फेयर हो गया, यानी ए हो गया, इसका ए बना लेते हैं, इसका ए हो गया। तो इनके बीच का जो जोन है ये बायोस्फीयर हो गया, इनके बीच का जो बन के इकट्ठा हो रहा है साथ में बोल रहे हैं ना इनका कॉम्बिनेशन बना रहा है, वो बायोस्फीयर हो गया। देन इकोसिस्टम हो गया, इकोसिस्टम भी समझेंगे, अभी आपको बायोस्फीयर समझा देंगे ना, उसके बाद आपको इकोसिस्टम और अच्छे समझ में आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं ना, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स देख लेते हैं सबसे पहले। Community land is owned by the community for common uses like collection of fodder, fruits, nuts or medicinal herbs. These community lands are also called common property resource. Community कहाँ से आ गया मैम? कम्युनिटी भी वही, कम्युनिटी मतलब सब यूज कर सकते हैं। हम बोलते हैं ना ये सारा अगर ये फैसिलिटीज हम देंगे तो हमारी कम्युनिटी के लिए, आपने सुना होगा Sikh community, Muslim community, Hindu community, यानी सब कॉमन, सबके लिए, उनके धर्म में सबके लिए। तो ऐसे ही यहाँ तो हम Land की बात कर रहे हैं तो यानी सबके लिए, ठीक है। तो क्या है, ऐसा Land जो कोई भी यूज कर सकता है उसे कॉमन Land रिसोर्स बोलते हैं। और किस किस जो है पर्पज से यूज किया जा सकता है, जैसे कि भाई आपका फॉर्डर वगैरह कलेक्शन के लिए हो गया, ठीक है, फॉर्डर कलेक्शन के लिए हो गया, फ्रूट्स कलेक्शन के हो गया, नट्स के कलेक्शन के लिए हो गया, और मेडिसिनल हर्ब्स, भाई जहाँ फ्रूट्स वगैरह तोड़ने से बागान लगे होते हैं तो वहाँ से कोई भी जाके आपके फ्रूट्स वगैरह तोड़ सकता है, ठीक है। ये मेडिसिनल हर्ब्स हो गई, ये दवाइयाँ वगैरह ऐसी लगी रहती है जहाँ पे स्पेशल कोई बागान इस टाइप का होता है, जो जगह होती है वहाँ से तोड़ के लाया जा सकता है। तो कॉमन मतलब कोई भी यूज़ कर सकता है, आप भी यूज़ कर सकते हैं, मैं भी यूज़ कर सकती हूँ। मैं ये नहीं कहूँगी आप क्यों आ रहे हैं मेरे Land में, आप नहीं कह सकते, ठीक है। तो ये हो गया कॉमन प्रॉपर्टी। और इसे क्या बोलते हैं भाई, इसे साथ में बोलते हैं कम्युनिटी Land यूज, कम्युनिटी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। बायोस्फीयर क्या होता है, अभी समझाया था, अभी फिर से और अच्छे समझ लो। Natural vegetation and wildlife exist in the narrow zone of contact between, narrow zone में रहती है, और वो नैरो, नैरो जो जोन है, जो नैरो जोन की हम बात कर रहे हैं, वो नैरो जोन कौन है भाई, वो बायोस्फीयर है, ठीक है। अब किसके बीच में रहती है, किसके बीच में कांटेक्ट बना के रहती है, लिथोस्फीयर के साथ रहती है, हाइड्रोस्फीयर के साथ रहती है और एटमॉस्फेयर के साथ रहती है। और उसको क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं बायोस्फीयर। जैसे कि मैंने बताया था ना, Land की भी जरूरत है, ठीक है, रहने के लिए, साथ में पानी पीने की, पानी की भी आवश्यकता है हमारी चीज़ों को, जो आम जिंदगी में हम जो बेसिक चीज़ों के लिए यूज़ करने के लिए, साथ में हमें गैसेस की भी ज़रूरत है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, तीनों का साथ में यूज़ होना है, अलग अलग हम किसी एक को नहीं छोड़ सकते, तीनों को साथ में यूज़ करना है। तो तीनों का जो यूज़ बीच में जो चीज़ें कर रही है ना, वो होता है आपका बायोस्फीयर, ठीक है। वो क्या होता है आपका बायोस्फीयर, और बायोस्फीयर इनके बीच में आता है, वो एक छोटा सा नैरो सा जोन है, ठीक है। तो Natural Vegetation और बायोस्फीयर के अंदर क्या क्या आ जाते हैं, Natural Vegetation और वाइल्ड लाइफ, जानवर हो गए, पेड़ पौधे हो गए, ये सब उस नैरो जोन के अंदर आते हैं। जानवर Land का भी यूज़ कर रहे हैं, पानी का भी यूज़ कर रहे हैं, गैसेस का भी यूज़ कर रहे हैं। सेम विद प्लांट्स, प्लांट्स भी यही कर रहे हैं, पानी का भी यूज़ कर रहे हैं, Land का भी यूज़ कर रहे हैं, साथ में गैसेस का भी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब क्या आ जाता है, बायोस्फीयर के अंदर आ जाता है। Then what is ecosystem? In the biosphere living beings are interrelated and interdependent on each other for survival. मैंने कहा ना, भाईचारा बना के रखते हैं, भाई हम तुम्हारा साथ देंगे, तुम्हें छोड़ के नहीं जाएंगे, हम तुम्हारे भरोसे, तुम हमारे भरोसे, एक साथ रहेंगे, ठीक है। तो क्या हो गया, बायोस्फीयर के अंदर की बात हो रही है। अभी किसके अंदर की बात हो रही है, ये बात हो रही है भाई बायोस्फीयर के अंदर की बात हो रही है। उसके अंदर कौन रहते हैं, लिविंग बींग्स। लिविंग बींग्स में कौन कौन आ जाते हैं, मैं लिविंग बींग हूँ, आप भी हैं, एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, ठीक है। तो ये लिविंग बींग्स हैं, क्या रहते हैं, एक दूसरे पे भाई रिलेटेड रहते हैं। प्लांट्स के बिना एनिमल का काम नहीं होगा, हमारा भी काम नहीं होगा, ठीक है। हमारे बिना भी प्लांट्स का काम नहीं होगा, ठीक है, एनिमल्स का नहीं होगा, एनिमल्स का भी हमारे बिना नहीं होगा। तो क्या है, हम एक दूसरे पे निर्भर हैं, जो है डिपेंडेंट है और एक दूसरे से रिलेट भी कर रहे हैं, ठीक है। On each other for survival, भाई सर्वाइवल मतलब हमारे जीविका चलाने के लिए, हमारे जीने के लिए। तो this life supporting system is known as the ecosystem. अब जब इतनी डिपेंडेंसी की बात हो रही है कि भाई तुम पे निर्भर हैं, तुम हमारे दोस्त हो, सखा हो, तो क्या है, ये एक सपोर्टिंग सिस्टम है, क्या बना रहे हैं, एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। तो इस सपोर्टिंग सिस्टम को हम क्या बोलेंगे, इस सपोर्टिंग सिस्टम को ही हम जो है यहाँ पढ़ रहे हैं, हम इकोसिस्टम बोलते हैं, ठीक है। I hope आपको बहुत अच्छे से अब ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए, how is vegetation useful to us. जो वेजिटेशन है, वेजिटेशन से क्या समझ रहे हैं आप, प्लांट्स, ट्रीज हो गया है ना, जो वेजिटेशन से आप समझ रहे हैं प्लांट हो गए, प्लांट हो गए आपके, ट्रीज हो गए, ग्रासेस हो गई, ये सब क्या है, ये सब आपके वेजिटेशन के अंदर आते हैं। तो आप क्या समझते हैं वेजिटेशन के यूज से, ठीक है, चलिए देखते हैं। Vegetation is useful to us because plants, क्यों बात आ गई प्लांट्स की, हम प्लांट्स ट्रीज की बात करें ना, क्यों जरूरी है, इसलिए जरूरी है। Provide us with timber, timber की लकड़ी सुनी है आपने, टिम्बर प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो भाई प्लांट से, पेड़ से लकड़ी मिलती है, ठीक है, लकड़ी के जो वुडन के सामान होते हैं, घर में जो स्टाइलिश सामान होते हैं, आपका वुडन डाइनिंग टेबल होता है, वुडन का काम होता है घर में, तो ये क्या हो गया, इवन घरों में भी वुडन की काफ़ी चीज़ें जो गेट वगैरह बने रहते हैं, तो क्या हो गया भाई, टिम्बर प्रोवाइड कर रहा है, तो एक तरीके से यही समझ लीजिए जो है आपको लकड़ी प्रोवाइड कर रहा है, जो आप अपने घर में आम जिंदगी में यूज़ कर पा रहे हैं, ठीक है। गिव शेल्टर टू एनिमल्स, भाई शेल्टर मिलती है एनिमल्स को, पेड़ों के नीचे बड़े बड़े पेड़ होते हैं, लकड़ी होती है, उनके अंदर क्या एनिमल्स छुप के रहते हैं, तो उनको क्या मिलता है, शेल्टर मिलता है। बारिश के टाइम की बात कर लीजिए, गर्मियों की बात कर लीजिए, छुप के उनके अंदर बैठने के काम आते हैं, तो एक तरीके का शेल्टर का जो है हेल्प करता है, ठीक है। वेजिटेशन का होना क्या ज़रूरी है, और वेजिटेशन के अंदर क्या है, प्लांट्स एंड ट्रीज की बात हो रही है, तो इसलिए ये ज़रूरी है। तीसरा, produce oxygen that we breathe, भाई क्या मिलता है हमें, ऑक्सीजन मिलता है जिसे हम ब्रीथ करते हैं, जो मैं अभी जी रही हूँ, सांस ले रही हूँ, आप सांस ले रहे हैं, हम आपस में, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप मुझसे पढ़ रहे हैं, आप कमेंट्स भी कर रहे हैं, मेरे जो है क्वेश्चंस का आंसर भी कर रहे हैं, क्योंकि आप बहुत अच्छे बच्चे हैं। तो क्या हो रहा है भाई, ऑक्सीजन मिल रही है, काम चल रहा है, तभी तो जिंदा है। अगर बंद तो फिर बंद, क्या कर सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। हम डिपेंड करते नहीं करते किन पे भाई, हम डिपेंड करते नहीं करते, प्लांट पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। Protect soil so essential for growing crops, भाई जो सॉइल्स हैं, जो मिट्टी है, उनको प्रोटेक्ट करते हैं। अब क्या होता है ना, जो पेड़ होते हैं ना, पेड़ आपने देखा ही है, इस पे बना देती हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। ये रब क्यों नहीं हो रहा, पेड़ है जैसे, है ना, ये पेड़ लगा हुआ है, ये मिट्टी का एरिया है, ये जड़ें फैली हुई हैं पेड़ की, और ये रेड से मैं मिट्टी मिट्टी बना देती हूँ। क्या बना देती हूँ मैं रेड से, मिट्टी मिट्टी आसपास, ठीक है। अब आप अगर पेड़ उखाड़ोगे, पेड़ खींचोगे तो क्या मिट्टी खींच के नहीं आएगी, मिट्टी की लेयर बर्बाद नहीं होगी? आपने देखा है ना छोटे छोटे पेड़ जैसे अगर आप उखाड़ देते हो, कभी आपने हो सकता है मस्ती मजाक में ग्राउंड में खेल रहे होंगे, गार्डन में, आपने खींच दिए होंगे पेड़ छोटे छोटे भी, तो आप देखते हैं ना जो जड़ें होती है जिन्हें क्या बोलते हैं रूट्स, उनके साथ कुछ कुछ मिट्टी भी लगी होती है, कुछ कुछ भी क्या काफ़ी मिट्टी लगी होती है, तो क्या मिट्टी बर्बाद नहीं हो रही? अगर पेड़ जो लगे हैं, खूब सारे पेड़ लगे रहेंगे तो मिट्टी भी उसमें जो है संरक्षित रहेगी, कंजर्व रहेगी, बची हुई रहेगी। तो क्या होता है भाई, जो पेड़ है हमारी मिट्टी को बचाने के लिए काफ़ी सहायक होते हैं, हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। तो protect soil so essential for growing crops, भाई जब क्या होता है, जब Soil बची रहेगी तो क्रॉप्स भी ग्रो करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, क्रॉप्स भी ग्रो करेंगे। एक्ट एज शेल्टर बेड्स, जो हमने पढ़ा था ना वो ट्वेल्थ वाला एग्जाम्पल, कि ट्वेल्थ के बच्चे किंडरगार्टन वाले बच्चों को कैसे प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ऐसे करके एक रो बना के। तो क्या कर रहे हैं, जो शेल्टर बेल्ट है वो मिट्टी को बचा रहे हैं भाई, विंड की जो है वो भी चेक करने के लिए काम आ रहा है कि हवा का रुख किस तरफ है, ठीक है। साथ में मिट्टी जो बर्बाद हो जाएगी, एकदम से तेज हवा आएगी, आंधी में मिट्टी उड़ के नहीं आती है, तभी बोलते हैं ना मम्मी घर के दरवाजे बंद कर लो, मिट्टी उधर अंदर आ जाएगी, फिर धूल कौन साफ करेगा, तुम लोग तो काम करोगे नहीं, सारा मुझे ही करना पड़ेगा, घर गंदा हो जाएगा। तो क्या है, ये जो तेज हवा से मिट्टी उड़ के आ रही है, तो शेल्टर बेल्ट क्या करते हैं, जो पेड़ों का पूरा बेल्ट होता है, जो ट्री रो में लगी होती है, हम साथ साथ बन के खड़े होते हैं कि भाई हम किसी को कुछ नहीं कर देंगे, दीवार बन के। तो क्या है, ये बेल्ट का काम करते हैं, शेल्टर का काम करते हैं, बचाव करते हैं, ठीक है। कौन कर रहे हैं आखिर, हम बात कर रहे हैं प्लांट्स की, तो प्लांट्स, ठीक है। Help in storage of underground water, ये कैसे हेल्प करता है स्टोर करने के लिए अंडरग्राउंड Water? भाई पेड़ों में हम पानी डाल रहे हैं, पेड़ों में जैसे पानी आ रहा है, पेड़ों में हम क्या डाल रहे हैं, पेड़ों में हम डाल रहे हैं पानी, ये पेड़ों में पानी डल रहा है, ठीक है। पानी चाहे कहीं से भी डालो, इस साइड से डालो, इस साइड से डालो, ये पेड़ों में पानी जम रहा है तो ग्रीन ग्रीन समझो यहाँ पानी भी स्टोर है थोड़ा थोड़ा, जड़ों के साथ मिट्टी के साथ, यहाँ क्या है अंडरग्राउंड धीरे धीरे क्या है पानी जम जाएगा, अंडरग्राउंड इस एरिया में पानी जमता रहेगा। तो ऐसे खूब सारे पेड़ लगे रहेंगे तो अंडरग्राउंड क्या होगा, पानी जमा रहेगा। तभी बोलते हैं ना अंडरग्राउंड Water कैसे, पेड़ों में जब पानी डाल रहे हैं तो पानी जब पेड़ लेते हैं तो वो रूट्स में जाता है, तभी तो पेड़ अच्छे से वो उगते हैं, बड़े होते हैं। तभी तो बोलते हैं ना गर्मी में यार पेड़ों में पानी डालना, पेड़ सूख रहे हैं, मुरझा रहे हैं, पानी डालते हैं। ज़मीनों की बात करें, गमलों की बात तो हटा ही दी जाए, अगर ज़मीनों की बात करें जो Land है उनमें नॉर्मली लगे तो ग्राउंड में स्टोर रहता है पानी, ठीक है। तो पानी स्टोर करने के काम आता है, ठीक है। Provide the paper that is so essential for your studies. भैया ये तो आपसे रिलेटेड बात आ गई, अब तो क्या ही बोले, अब तो कुछ बचता ही नहीं है भाई। जो आपकी स्टडीज़ के लिए, जो स्टडी करके मैं आई हूँ या आप कर रहे हैं, करते रहेंगे अभी आगे तक थोड़ा, तो क्या है भाई काम आ रहा है नहीं आ रहा? जो कॉपी में लिखते हो, जो एग्जाम देकर आओगे वो किससे बन रहे हैं, वो पेपर से जो है वुड से बन रहे, जो पेपर है, जो कागज़ है वो किससे बन रहे हैं, वुड से बन रहे हैं। वुड क्या है भाई, किसकी बात हो रही है फिर से, ट्री, प्लांट, इनसे आ रहे हैं। तो क्या है वेजिटेशन किस लिए ज़रूरी नहीं है, कितनी सारी चीज़ों के लिए ज़रूरी है, तो क्या है वेजिटेशन इसलिए हमारे लिए यूजफुल है, लाभदायक है, ठीक है। तो क्या क्या रीज़न है भाई, टिम्बर यानी लकड़ी प्रोवाइड करते हैं, शेल्टर्स मिलते हैं एनिमल्स को, साथ में ऑक्सीजन, भाई जो मैं जीवित जीवित जो हूँ, जी रही हूँ, जो आपके साथ बात कर रही हूँ, आप बैठे हैं तो भाई चल रहा है ना भाई ऑक्सीजन मामला, ठीक है। उसके बाद प्रोटेक्ट करता है Soil को। Soil को कैसे प्रोटेक्ट करता है, जो मैंने बताया था रूट्स जो जमी रहती है उसमें Soil जो मिट्टी जमी रहती है, साथ में पानी भी जो जमा करता है तो ग्राउंड Water भी जमा रहता है। फिर क्या करता है शेल्टर बेल्ट भाई मिट्टी को उड़ने से बचाता है, विंड की जो है वो भी चेक करने में हेल्प करता है, डायरेक्शन क्या प्लांट या ट्री, ठीक है। प्रोवाइड करता है पेपर, भाई बात आ गई पढ़ाई से पेपर से रिलेटेड, तो ठीक है भाई ये ऐसे हेल्प करता है आपको। तो अब आप I hope बहुत अच्छे से समझ में गए होंगे, ठीक है। चलिए सो, इसी के साथ आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में जो है एंड होते हैं। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और कमेंट्स करके भाई मुझे ज़रूर बताइएगा, कुछ भी अगर इशू होता है तो एटलीस्ट मुझे पता चलना चाहिए कि क्या प्रॉब्लम आपको कहाँ आ रही है। बाकी मेरी तरफ से मैंने बहुत कोशिश की ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आए। इसी के साथ आपकी वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी।
वेबसाइट पे देख सकते हैं, ठीक है। साथ में आपको E-Notes और E-book की लिंक भी भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल रहती, तो कोई दिक्कत परेशानी वाली बात ही नहीं होती। ये कुछ हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि आपको 100% फ्री अवेलेबल है, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan, Vedic maths, crash course और स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज आपको अवेलेबल हैं। भाई आप Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल को भी ज़रूर देखें, बड़ी ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, शॉर्ट्स आपको वहाँ मिलेंगे। मैं भी देखती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, आपको भी अच्छा लगेगा। आप हमें अदर चैनल जो है प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सअप। भाई लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी रहती है आपकी और मुझे पता चलता है कि आपको अच्छा लगा, समझ में आया या नहीं। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.